हेलो, नमस्कार जयंत। सत्ता में जगह खोकर भी राजनीतिक जगह बना लेना एक महत्वपूर्ण कला है और इसी कला को बखूबी निभाया है tejashwi yadav ने। दरअसल bihar विधानसभा में कल floor test कराया गया, जिसमें nitish kumar को बहुमत साबित हो गया। तो nitish kumar ने बहुमत साबित कर दिया, लेकिन floor test kya hota hai, floor test किस प्रकार से होता है, floor test में क्या प्रावधान होते हैं, इसके द्वारा व्हिप जो जारी किया जाता है, व्हिप क्या होता है, ये क्यों जारी किया जाता है, तथा दल बदल विरोधी अधिनियम क्या है, इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो में बने रहें तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लें, जिससे इन इस, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको देखने को मिल पाए। क्योंकि क्यों डरे जिंदगी में क्या होगा, क्यों डरे जिंदगी में क्या होगा, कुछ नहीं होगा तो तजुर्बा होगा। चलें देखते हैं floor test. Floor test, ये floor test kya hota hai, इसके द्वारा सरकार अर्थात विधायिका का समर्थन चेक किया जाता है। विधायिका का समर्थन चेक किया जाता है कि विधायिका को अर्थात सरकार को बहुमत है भी कि नहीं है। दरअसल विधायिका क्या होता है इसके बारे में एक बात मैं समझा देना चाहूंगा। दरअसल जो सरकार होती है, चाहे केंद्र में सरकार हो चाहे स्टेट में सरकार हो, सरकार के मुख्य रूप से तीन अंग होते हैं। वैसे चार अंग भी होते हैं लेकिन मुख्य रूप से तीन अंग होते हैं। एक होती है विधायिका, एक विधायिका, एक कार्यपालिका और एक होती है न्यायपालिका। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, ये सरकार के तीन अंग होते हैं। कुछ लोग मीडिया को भी सरकार का चौथा स्तंभ मानते हैं, लेकिन <clears throat> आजकल सर मीडिया जो है सरकार का चौथा स्तंभ मानने लायक रही नहीं, वो अलग बात है। फिलहाल सरकार के मुख्य रूप से तीन स्तंभ होते हैं, तीन अंग होते हैं, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका, केंद्र में जो विधायिका होती है, जो केंद्र में विधायिका होती है उसे हम संसद कहते हैं, संसद कहते हैं, जिसके तो दो अंग होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। और प्रांतों में अलग-अलग राज्यों में जो विधायिका होती है उसे विधानमंडल कहते हैं, उसे विधानमंडल कहते हैं। इसके भी दो अंग होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद। किसी किसी राज्य में केवल विधानसभा ही होती है। इसके बाद कार्यपालिका होती है। कार्यपालिका भी दो प्रकार की होती है, राजनीतिक कार्यपालिका और प्रशासनिक कार्यपालिका। न्यायपालिका एकल न्यायपालिका होती है। तो <clears throat> विधायिका जो है, विधायिका जो संसद होती है केंद्र में अथवा जो प्रांत में विधानमंडल होता है वहीं पर floor test कराया जाता है, यानी कि विधायिका में floor test कराया जाता है। विधायिका में जो कार्यपालिका, जो सर, विधायिका में जो सरकार होती है उस सरकार को सिद्ध करना होता है कि उनके पास समर्थन बहुमत है भी कि नहीं है। अगर वो प्रांत में है तो विधायकों का बहुमत है उनके पास कि नहीं है, एमएलए के बहुमत है कि नहीं है, और वो केंद्र में है तो सांसदों का बहुमत उस सरकार के पास है भी कि नहीं है, इसके लिए सिद्ध कराया जाता है। ये संवैधानिक प्रक्रिया है। संवैधानिक प्रक्रिया का मतलब कि संविधान में वर्णित है, इस प्रक्रिया के बारे में संविधान में वर्णित है। यह एक संवैधानिक प्रक्रिया है, ऐसा नहीं है कि केवल व्यवहारिक प्रक्रिया नहीं है, लिखित और संवैधानिक प्रक्रिया है। राष्ट्रपति या राज्यपाल द्वारा।
मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री को बहुमत साबित करने के लिए आदेश दिया जाता है, राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल, दोनों जगह सेम तरह से होता है, केंद्र में भी और राज्य में भी। तो <clears throat> अगर केंद्र की बात करें तो केंद्र में राष्ट्रपति महोदय आदेश देंगे प्रधानमंत्री को कि अपना बहुमत सिद्ध करो, अगर आपके पास बहुमत है तो आप अपना बहुमत सिद्ध करो कि आपके पास बहुमत है। या उसी प्रकार से राज्यों में राज्यपाल महोदय मुख्यमंत्री को आदेश देंगे कि आप अपना बहुमत सिद्ध करो, अगर आपके पास बहुमत है तो आप अपना बहुमत सिद्ध करो। दरअसल ये floor test तब होता है जब भी किसी प्रकार का संदेह हो राष्ट्रपति अथवा राज्यपाल की नज़रों में, केंद्र में राष्ट्रपति की नज़रों में और प्रांत में राज्यपाल की नज़रों में, तो floor test कराया जाता है। और floor test कराकर चेक किया जाता है कि जो सरकार इस समय कार्यरत है उस सरकार के पास बहुमत है भी अथवा नहीं है। तथा इसी प्रकार जब नई लोकसभा केंद्र में अथवा राज्यों में नई विधानसभा का गठन होता है तो उस समय भी टेस्ट कराया जाता है, ये सिद्ध किया जाता है, बहुमत सिद्ध किया जाता है उस समय भी। जैसे bihar में अभी राज्यपाल ने मुख्यमंत्री को यानी कि nitish kumar को आदेश दिया कि आप बहुमत सिद्ध करिए, अपना बहुमत सिद्ध करिए विधानसभा में कि आपके पास विधायकों का बहुमत है, यानी कि अधिक से अधिक विधायक आपके पास, 50 परसेंट से अधिक विधायक आपके पास समर्थन में है, ये सिद्ध करिए। लोकसभा अथवा विधानसभा के अध्यक्ष, लोकसभा यानी कि अगर केंद्र की बात है तो लोकसभा और राज्य की बात है तो विधानसभा। आप जानते हैं कि केंद्र में जो संसद होती है उसमें दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा का मुखिया को अध्यक्ष बोलते हैं और राज्यसभा का जो मुखिया होता है उसे सभापति बोलते हैं। उसी प्रकार से प्रांतों में दो जो सदन होते हैं, विधानमंडल जो होता है उसमें दो सदन होते हैं, विधानसभा और विधान परिषद। विधानसभा का जो मुखिया होता है उसे अध्यक्ष बोलते हैं और विधान परिषद का जो होता है उसे सभापति बोलते हैं। तो वही बात है, अगर केंद्र में लोकसभा की बात है अथवा राज्यों में विधानसभा की बात है तो वहां अध्यक्ष होते हैं और अध्यक्ष के द्वारा ये floor test कराया जाता है। आदेश कौन देता है? राज्यों के लिए राज्यपाल देंगे और केंद्र के लिए राष्ट्रपति देंगे आदेश। लेकिन कराएंगे कौन? अध्यक्ष महोदय कराएंगे। इसके लिए सभी पार्टियों को व्हिप जारी किया जाता है। इसके लिए जब ये आदेश दे दिया जाता है कि अपना floor test कराएं और floor test के, के लिए डेट निर्धारित कर दिया जाता है कि इस डेट को, इस डेट को floor test होगा, तो सभी पार्टियां अपने अपने सदस्यों को, यानी कि अपने अपने, अगर केंद्र की बात है तो अपने अपने सांसदों को, अथवा राज्य की बात है तो अपने अपने एमएलए विधायकों को, अपने अपने विधायकों को अथवा अपने अपने सांसदों को व्हिप जारी करती हैं। व्हिप का मतलब होता है एक पत्र होता है, व्हिप का मतलब होता है एक पत्र, जिस पत्र के द्वारा ये उनको सूचित किया जाता है कि उस दिन किसी भी हालत में उपस्थित रहना, सदन में उपस्थित रहना अनिवार्य है, अनुपस्थित नहीं हो सकते हैं।
तो इसलिए उस दिन व्हिप का उल्लंघन नहीं किया सकता। अगर उल्लंघन करेंगे तो क्या होगा? अगर सदस्य किसी बार कारणवश उल्लंघन कर दिए व्हिप का, यानी कि व्हिप जारी कर दिया गया, पार्टी ने, सभी पार्टियों ने जारी कर दिया, ये व्हिप इसलिए जारी किया जाता है कि अधिक से अधिक संख्या में उनके पास जितने भी विधायक हों सब के सब उस दिन उपस्थित रहें, क्योंकि मतदान जब होता है तो उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का बहुमत देखा जाता है। दरअसल बहुमत भी तीन प्रकार का होता है, एक साधारण बहुमत, एक प्रभावी बहुमत और एक विशेष बहुमत। इस इस चीज, इस चीज पर हम लोग नहीं जाएंगे, डिटेल्स में इसको नहीं जानेंगे। फिलहाल इतना जाने कि साधारण बहुमत में एक ऐसा होता है, एक साधारण बहुमत में ही होता है उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों का 50% प्लस, यानी कि आधे से अधिक, यानी कि जितने लोग उपस्थित करके वहां उपस्थित होकर सदन में मतदान कर रहे हैं उन्हीं को काउंट किया जाएगा। जो बाहर हैं यानी कि सदन से उस दिन एब्सेंट हैं उनको काउंट नहीं किया जाएगा। इसीलिए प्रत्येक पार्टियां अपने सदस्यों के लिए व्हिप जारी करती है। एक जो है कि <clears throat> व्हिप का मतलब एक पत्र होता है जिसमें निश्चित रूप से लिखा होता है कि उस दिन किसी भी हालत में आपको सदन में रहना अनिवार्य है, आप अनुपस्थित नहीं रह सकते हैं। अगर व्हिप का उल्लंघन हो गया किसी कारणवश, यानी कि सदस्यों ने व्हिप जारी, पार्टी ने व्हिप जारी कर दिया और कोई सदस्य व्हिप का उल्लंघन कर दिया जानबूझ के अथवा अनजाने में भी, अगर अनजाने में किसी कारणवश नहीं आ पाया, उसकी गाड़ी खराब हो गई, कुछ भी हो गया, किसी प्रकार का समस्या हो गई या कुछ भी समस्या हो गई, अगर उस दिन ऊपर उपस्थित नहीं हो पाया तो क्या करता है, तो इस पर क्या होता है, दल बदल विरोधी अधिनियम लग जाता है। व्हिप अगर जारी कर दिया तो दल बदल विरोधी अधिनियम लग जाता है। और दल बदल विरोधी अधिनियम लगने का प्रभाव क्या होता है, दस दल बदल विरोधी अधिनियम उस पर उस सांसद पर अथवा उस विधायक पर लग जाएगा, तो इससे क्या होगा आगे देखते हैं। देखिए ये है दल बदल विरोधी अधिनियम। अगर किसी सांसद किसी सांसद कोई सांसद व्हिप का व्हिप का उल्लंघन कर देता है, व्हिप जो का व्हिप जारी कर किया जाता है पार्टी के द्वारा, उसके बाद भी व्हिप मतदान में उपस्थित नहीं होता है अथवा पार्टी जिसको मतदान करने के लिए कही है उसके विरुद्ध मतदान कर देता है अथवा व्हिप जारी करने के बाद भी अनुपस्थित रह जाता है सदन से, तो उसके ऊपर दल बदल विरोधी अधिनियम लग जाता है। इसका क्या प्रभाव होता है? ये प्रभाव, ये दल बदल विरोधी अधिनियम जो है बावनवां संविधान संशोधन के द्वारा आया है। बावनवां संविधान संशोधन के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी के सरकार के समय आया था ये दल बदल विरोधी अधिनियम। इसे दसवीं अनुसूची में जोड़ा गया है, तो फिलहाल ये दसवीं अनुसूची में है, दस बहाने करके ले गया दिल, यानी कि दसवीं अनुसूची में दल बदल विरोधी अधिनियम। एक उस समय वन बाई थ्री था। वन बाई थ्री क्या होता है अभी मैं बता रहा हूँ, वन बाई थ्री क्या होता है। इक्यानबेवा, लेकिन इक्यानबेवा संशोधन के द्वारा यानी कि 2003 में इसे कठोर बना दिया गया और कठोर बनाकर वन बाई थ्री को टू अपान थ्री कर दिया गया। अब ये क्या है अभी इसके बारे में समझा रहा हूं एक मिनट में। अभी फिलहाल इसे समझें, जिस दल के टिकट पर चुनाव जीता है उस दल में रहना होगा। अगर कोई विधायक अथवा सांसद है और किसी अन्य पार्टी के दल से, किसी पार्टी के चुनाव चिन्ह से, किसी पार्टी के टिकट पर उसने चुनाव जीता है और उस पार्टी में को छोड़कर किसी और पार्टी में चला जाएगा तो उस पर दल बदल विरोधी अधिनियम आ जाएगा और उसकी सदस्यता रद्द हो जाएगी। दल के निर्देश के विरुद्ध मतदान करता है, वहीं दल का निर्देश का मतलब वहीं व्हिप जो जारी किया जाता है। अगर व्हिप ने जारी किया कि इस डेट को आप रहना अनिवार्य है सदन में किसी भी कीमत पर और इस पार्टी और यहाँ पर मतदान करना है आपको, तो वहीं पर मतदान करना पड़ेगा तथा उस दिन रहना अनिवार्य भी नहीं होगा। अगर उसके विरुद्ध मतदान करता है अथवा उस दिन उपस्थित नहीं होता है तो इस पर दल बदल विरोधी अधिनियम आ जाएगा और उनकी सदस्यता खत्म हो जाएगी। व्हिप जारी करने पर भी मतदान में भाग न ले अगर, यानी कि व्हिप पार्टी ने व्हिप जारी कर दिया कि इस दिन उपस्थित रहना सदन में अनिवार्य है, फिर भी वो उपस्थित नहीं रहता है तो उस, उस पर दल बदल विरोधी अधिनियम आ जाएगा और उसकी सदस्यता कैंसिल कर दी जाएगी। लेकिन लेकिन अगर कोई जेन्युइन कारण हो गया है, उसके खिलाफ जो है कि कोई इस प्रकार की घटना हो गई है जो कि जेन्युइन घटना है और इस कारण वो नहीं आ पाया है, तो चाहे तो पार्टी से, अपने पार्टी से क्षमा मांग सकता है। और अगर पार्टी उसे क्षमा कर देती है, व्हिप जारी करने के पंद्रह दिन के भीतर अगर पार्टी उसे क्षमा कर देती है तो दल बदल नहीं लगेगा, फिर तो उसकी सदस्यता कायम रह सकती है। लेकिन पार्टी अगर क्षमा नहीं करेगी तो दल बदल लग जाएगा और सदस्यता कैंसिल हो जाएगी। निर्दलीय सदस्य चुनाव जीतने के बाद किसी दल की अगर सदस्यता ग्रहण कर ले, अगर कोई निर्दलीय सदस्य है, कोई निर्दलीय ऐसा व्यक्ति है जो निर्दलीय रूप से, यानी किसी बिना किसी, किस, बिना किसी दल के निर्दलीय रूप से सदस्यता ग्रहण कर लेता है, अर्थात एमपी बन जाता है अथवा एमएलए बन जाता है, उसके बाद बनने के बाद किसी दल की सदस्यता ग्रहण करता है तो उसको, उस पर दल बदल विरोधी अधिनियम हो जाएगा और उसकी सदस्यता खत्म हो जाएगी, यानी कि वो एमपी एमएलए नहीं रह पाएगा। मनोनीत सदस्य छह माह के बाद दल परिवर्तित कर ले। अब जानते हैं केंद्र में जो सदन होती है संसद, उसके राज्यसभा और लोकसभा दो सदन होते हैं। तो राज्यसभा में यानी कि उच्च सदन में कुछ लोगों को मनोनीत किया जाता है, बारह लोगों को मनोनीत किया जाता है। और मनोनीत किया जाता है तो जिस व्यक्ति को मनोनीत किया गया है, या प्रांत की बात करें, अगर दो सदन वहां पर है, विधानसभा और विधान परिषद दो सदन है, हर जगह दो नहीं होते हैं, <clears throat> तो लेकिन दो सदन जहां है वहां विधान परिषद में कुछ सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। तो जो भी मनोनीत सदस्य हैं, चाहे केंद्र के हों चाहे राज्य के, जो भी मनोनीत सदस्य हों, वो मनोनीत होने के छह माह के बाद दल अगर परिवर्तित कर ले, अगर छह महीने के भीतर, छह महीने तक तो वो प्रभाव में रहेंगे, जो जो उनको मनोनीत किया होगा उसकी पूजा अर्चना करते रहेंगे छह महीने तक। और छह महीने के बाद अगर बात बिगड़ती है तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि छह महीने के बाद अगर दल परिवर्तित करने की सोचेंगे तो इस पर दल बदल विरोधी अधिनियम आ जाएगा और उनकी सदस्यता कैंसिल हो जाएगी।
अंतिम निर्णय यानी कि दल बदल पर अंतिम निर्णय अध्यक्ष या सभापति ले सकता है। यानी कि हमने बताया कि व्हिप जारी करने के, व्हिप जारी किया गया कि इस दिन सदन में रहना अनिवार्य है, किसी कारणवश सदस्य सदन में नहीं रह पाया तो इस पर दल परिवर, दल बदल अब विरोधी अधिनियम आ गया और उसके तहत क्षमादान भी मांग सकता है, पार्टी से क्षमादान मांग सकता है। तो सभापति अथवा अध्यक्ष जो है इस पर अंतिम निर्णय ले सकता है कि उसे क्षमादान देना है कि नहीं देना है इत्यादि जो भी निर्णय है उस अंतिम निर्णय लिया जा सकता है। अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति, उपसभापति पर यह लागू नहीं होता है। दल बदल का अधिनियम जो है अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सभापति और उपसभापति पर लागू नहीं होता है, चाहे वह लोकसभा के हो, चाहे राज्यसभा के हो, चाहे विधानसभा के, चाहे विधान परिषद के, किसी भी सदन के हो। अगर अध्यक्ष है अथवा उपाध्यक्ष है अथवा सभापति है अथवा उपसभापति है तो उस पर यह दल बदल विरोधी अधिनियम लागू नहीं होगा, उस पर फॉलो नहीं करेगा। इसमें न्यायालय की अधिकारिता नहीं है, क्योंकि संसद अथवा विधानमंडल दोनों को एक विशेषाधिकार प्राप्त होता है और इस विशेषाधिकार के तहत चार जो है कि सदन के भीतर की गई किसी भी कार्रवाई के लिए, सदन के भीतर की गई कार्रवाई जो है न्यायपालिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती है। इसलिए न्यायपालिका यानी कि न्यायालय अधिकारिता, न्यायालय की अधिकारिता इसमें नहीं है। लेकिन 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 इसमें न्यायिक पुनरा, यानी इसमें न्यायिक समीक्षा की जा सकती है, उस, उसका प्रक्रिया सही है कि नहीं है, इसके लिए न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। अगर प्रक्रिया सही है तो उसके आगे न्याय उस न्यायपालिका उसमें हस्तक्षेप नहीं करेगी, लेकिन न्यायिक जरूरत पड़ने पर न्यायिक समीक्षा संभव है। हाँ, यहाँ पर दल बदल विरोधी अधिनियम हमने समझाया था आपको, और जब दल बदल विरोधी अधिनियम बताया मैंने आपको बताया था वन बाई थ्री और one by two by three, इसका क्या चक्कर है? दरअसल इसका चक्कर ये है कि <clears throat> ये दल बदल विरोधी अधिनियम लगता कहाँ कहाँ, कब कब ये दल बदल विरोधी अधिनियम लागू होता है, और दल बदल अधिनियम रद्द लागू होकर किसी की सदस्यता रद्द कर दी जाती है संसद से अथवा विधानमंडल से। ये बारे, इस बारे में हमने आपको समझा दिया। अब, अब क्या है, जब सम, ये जब लागू हुआ था बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी में, जब दसवीं अनुसूची में इसे शामिल किया गया था, तो उस समय इसका रेंज वन बाई थ्री था। रेंज वन बाई थ्री का मतलब किसी पार्टी के जितने भी सदस्य हैं उस सदस्य के वन बाई थ्री सदस्य कम से कम अगर उसकी सदस्यता छोड़, छोड़ दें और दूसरे दल में चले जाएं, दूसरी पार्टी में चले जाएं, तो दल बदल विरोधी अधिनियम लागू नहीं होगा उन पर। लेकिन वन बाई थ्री से कम अगर चले जाएंगे तो दल बदल विरोधी अधिनियम लागू हो जाएगा और सबकी सदस्यता कैंसिल हो जाएगी। लेकिन वन बाई थ्री तक यानी कि तैंतीस परसेंट, तैंतीस परसेंट से अधिक लोग जाएंगे एक साथ तो दल बदल विरोधी अधिनियम लागू नहीं होता था उस समय। लेकिन इसे 2003 में इक्यानवेवां संशोधन द्वारा 2003 में इसे कठोर बनाया गया था, और जब कठोर बनाया गया तो एक बटा तीन से दो बटा तीन कर दिया गया।
यानी कि अब की समस्या क्या है, यानी कि 2003 के बाद बाद दल बदल विरोधी अधिनियम तब लागू नहीं होगा जब दो बटा तीन सदस्य किसी पार्टी को छोड़कर चले जाएं। यानी कि छाछठ दशमलव छाछठ परसेंट कम से कम अगर इतने सदस्य चले जाते हैं पार्टी को छोड़कर दूसरे पार्टी में तो उन पर दल बदल विरोधी अधिनियम लागू नहीं होगा। लेकिन इससे कम अगर जाते हैं तो दल बदल विरोधी अधिनियम लागू हो जाएगा और उनकी सदस्यता खत्म हो जाएगी। तो इन दोनों का चक्कर ये है। तो इस प्रकार से floor test कराया जाता है और floor test का प्रभाव इस प्रकार का होता है, यानी कि floor test अगर करा लिए गए और floor test में अगर जो राज्यपाल अथवा राष्ट्रपति ने जिस दल को, जिस मुख्यमंत्री अथवा प्रधानमंत्री को floor test कराने के लिए बोला है कि आप अपना बहुमत साबित करिए, तो अध्यक्ष अथवा उपाध्यक्ष वहां पर बहुमत साबित जो है floor test कराएगा। उसमें उनको यानी कि सीएम है अगर उनमें मुख्यमंत्री अथवा प्रधानमंत्री को अगर बहुमत मिल जाता है, यानी कि जितने लोग उपस्थित होकर मतदान कर रहे हैं उस दिन सदन में, उनका 50 परसेंट से अधिक मत मिल जाता है तो उनकी सरकार बन जाएगी। और अगर नहीं मिलता है तो सरकार नहीं बनेगी, फिर दूसरे को कहा जाएगा कि आप अपना बहुमत साबित कीजिए साबित कीजिए। और सामान्यतः जरूरी नहीं है, लेकिन सामान्यतः उसी को बहुमत साबित करने के लिए कहा जाता है जो सबसे बड़ी पार्टी होती है। जो सबसे बड़ी पार्टी होती है उसी को बहुमत साबित करने के लिए कहा जाता है। तो ये जानकारी अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि अगर सब मेरे खिलाफ हैं, अगर सब मेरे खिलाफ हैं तो समझ लो सबको हारना होगा। <laughs> तो, तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव वीडियो समय समय से आपको मिलती रहे। धन्यवाद।